Hi everyone, welcome to our channel KN ACADEMY। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Wipro Wilp के बारे में। सो बेसिकली शॉर्ट रूट में हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं कि Wipro Wilp के लिए आप कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, क्योंकि एग्जाम्स आने वाले हैं स्टूडेंट्स के डिफरेंट डिफरेंट फेज में। ऑलरेडी फर्स्ट फेज जो आपका फोर्थ ऑफ अगस्त को यहाँ पे ऑनलाइन असेसमेंट के मेल स्टूडेंट्स को आ चुके हैं। सो बेसिकली ऐसा नहीं है कि एक ही बार में आपका Wipro Wilp का असेसमेंट होने वाला है, नहीं गाइस, यहाँ पे आपके डिफरेंट डिफरेंट स्लॉट्स में, यहाँ पे एक से दो स्लॉट में भी आपके यहाँ पे ऑनलाइन असेसमेंट हो सकते हैं। ओके, सो उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं कि आप इसमें कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, कौन-कौन से क्वेश्चंस आपसे पूछेंगे, इस बार का जो प्रोसेस है वो क्या यहाँ पे चेंजेस देखने को मिले हैं। ओके गाइस, सबसे पहले हम बात करेंगे Wipro Wilp के सारे राउंड्स के बारे में। ओके सो गाइस, आपके राउंड तो होने वाले हैं थ्री, जो आपके जनरली राउंड्स होते हैं। लास्ट टाइम भी यहाँ पे राउंड थ्री ही हुए थे, यहाँ पे थ्री राउंड्स में ही पूरा सिलेक्शन प्रोसेस कंप्लीट हो गया था। सबसे पहले आपका जो राउंड वन है उसमें इस बार चेंजेस देखने को मिले हैं। ओके सो जनरली क्या होता है, राउंड वन में आपका एप्टीट्यूड टेस्ट होता है जिसमें आपके थ्री डिफरेंट सेक्शन होते हैं। इस बार एक और सेक्शन ऐड किया गया है, वो है आपका essay writing. Generally Wipro Wilp में ऐसे राइटिंग का कोई ऑप्शन नहीं होता था, बट इस बार इन लोगों ने थोड़ा सा रिटर्न कम्युनिकेशन चेक करने के लिए ऐसे राइटिंग का एक सेक्शन और ऐड कर दिया है। ओके सो राउंड वन आपका जनरल एप्टीट्यूड होने वाला है, राउंड टू आपका होने वाला है बिजनेस डिस्कशन, उसके बाद राउंड थ्री आपका होने वाला है HR interview. Three different round में आपका पूरा सिलेक्शन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। एंड गाइस सारे जो राउंड्स होने वाले हैं वो आपके एलिमिनेशन राउंड है। अगर आपने एक भी राउंड क्लियर नहीं कर पाया then आप नेक्स्ट राउंड में नहीं बैठ पाएंगे। यानी कि राउंड वन आपको क्लियर करना है, then आप बिजनेस डिस्कशन जो आपका टेक्निकल डिस्कशन टाइप होने वाला है उसमें बैठ पाएंगे। अगर आपने बिजनेस डिस्कशन यानी कि टेक्निकल डिस्कशन क्लियर कर लिया तो आप एचआर राउंड तक पहुंच पाएंगे, पहुंच पाएंगे। ओके, अब बात करते हैं जो आपका एप्टीट्यूड टेस्ट होता है उसके बारे में, एग्जाम पैटर्न के बारे में आपको क्लियरली बता दूंगा, कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन होंगे, कितने टाइम ड्यूरेशन आपका होने वाला है, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे मैं डिस्कस करता हूँ जो ऑनलाइन टेस्ट का जो आपका फर्स्ट राउंड है एप्टीट्यूड। सो बेसिकली इसको आपको सबसे अच्छे से प्रिपेयर करना है। अगर आपने यहाँ पे एप्टीट्यूड राउंड क्लियर कर लिया तो 80% आपके गाइस यहाँ पे चांस बनने वाले हैं कि आपका सिलेक्शन हो जाए, क्योंकि आपका जो Wipro Wilp होता है या फिर माइंडट्री जो होता है, जो बीसीए और बीएससी वाले स्टूडेंट्स के लिए जो कंपनी हायर करती है उनका मेन जो क्राइटेरिया होता है वो है ऑनलाइन असेसमेंट। यानी कि अगर आप ऑनलाइन असेसमेंट यहाँ पे क्रैक कर लेते हैं तो 80% आपके चांसेस रहते हैं कि आपका सिलेक्शन हो जाता है। बाकी इंटरव्यू में तो बहुत ही नॉर्मल चीजें आपसे पूछी जानी है, क्योंकि लास्ट टाइम जो इंटरव्यू हुआ था मैंने भी फेस किया था इंटरव्यू, काफी स्टूडेंट्स के साथ डिस्कस भी किया था, लाइक Wipro Wilp का किस तरीके से इंटरव्यू हुआ था उसके बेसिस पे इंटरव्यू के बारे में भी आपको बताएंगे। सबसे पहले तो हम बात करेंगे पैटर्न के बारे में। सो जो राउंड वन है एप्टीट्यूड प्लस ऐसे है उसके पैटर्न के बारे में। So there will be three section, okay, total four section यहाँ पे हम कह सकते हैं इसको, टोटल फोर सेक्शन।
क्वांट्स होने वाले हैं जिसमें अर्थमेटिक लाइक आपकी न्यूमेरिकल एबिलिटी होगी जिसमें क्वांट्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके बाद आपका लॉजिकल रीजनिंग होने वाला है जिसमें आपका verbal reasoning non verbal reasoning के क्वेश्चन होने वाले हैं। वर्बल, उसके बाद आपका जो वर्बल एबिलिटी है जो कि इंग्लिश, जिसमें आपका reading, comprehension, spotting errors, correction, so basically पूरा इंग्लिश ग्रामर के जो क्वेश्चन होंगे उसके लेवल के आपके क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। उसके बाद आपका एक होने वाला है सेक्शन ऐसे राइटिंग, जिसमें आपको 200 से 250 वर्ड्स में एक ऐसे राइट कर कोई भी टॉपिक आपको यहाँ पे दिया जाएगा, उस टॉपिक के बेसिस पे आपको यहाँ पे, अ, 200 से 250 वर्ड्स में यहाँ पे आपको ऐसे राइट करना है। ओके, सो आपको सेक्शन समझ में आ गया कि कौन कौन से सेक्शन होने वाले हैं, quants, logical, verbal and essay writing. अब बात करते हैं यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस के बारे में, टाइम ड्यूरेशन के बारे में। सो बेसिकली यहाँ पे आप देख सकते हैं सेक्शन इंग्लिश वर्बल में आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन होने वाले हैं 20 एंड 20 मिनट में आपको यहाँ पे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। क्वांटिटेटिव में आपकी number of question 20, 20 minute, reasoning में भी आपके क्वेश्चन होने वाले हैं 20, ऐसे में आपको एक ही टॉपिक दिया जाएगा जिसको आपको 20 मिनट में लिखना है। टोटल आपका यहाँ पे 80 मिनट में टेस्ट हो जाना चाहिए। ओके, सो बेसिकली 80 मिनट आपका टोटल टेस्ट का ड्यूरेशन होने वाला है। 80 मिनट में आपको टेस्ट को कंप्लीट करना है। गाइस ध्यान से, यहाँ पे सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए ओनली एक मिनट ही दिया गया है। ओके, सो गाइस आपको एक मिनट में एक क्वेश्चन को सॉल्व करना है। यहाँ पे सबसे ज्यादा टाइम लेता है वो है थोड़ा रीजनिंग। अगर आपका मैथ्स काफी अच्छा है तो मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं, इंग्लिश के भी क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं एक मिनट में एक क्वेश्चन। बट यहाँ पे एक मिनट जो, अ, टाइम है वो रीजनिंग के लिए थोड़ा सा कम है, क्योंकि रीजनिंग में यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है। नॉन वर्बल रीजनिंग हो या फिर वर्बल रीजनिंग हो, ओके, दोनों रीजनिंग में आपके यहाँ पे थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन होने वाले हैं, एज वेल एज इंग्लिश में भी आपके ट्रिकी क्वेश्चन यहाँ पे होंगे। बट एक मिनट में आपको इस तरीके से प्रैक्टिस कर लेना है रीजनिंग का कि एक मिनट में आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जाए। ओके, ताकि आप यहाँ पे जो आपका 60 टू 70% कट ऑफ जाता है उस कट ऑफ को आप मैच कर पाए, ताकि आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो जाए। मेन फोकस आपको ऑनलाइन असेसमेंट में करना है गाइस। Wipro Wilp के लिए अगर आपने अप्लाई किया तो डेफिनेटली सो सेक्शन के बारे में, नंबर ऑफ क्वेश्चंस के बारे में हम बात कर चुके हैं। तो इस तरीके से आपका पूरा पैटर्न होने वाला है। आप डेफिनेटली इस वाले पैटर्न को नोट कर सकते हैं। यही आपका पैटर्न, आ, आ, आपके ऑनलाइन असेसमेंट में आपको डेफिनेटली देखने को मिलेगा। अब गाइस बात करते हैं कि आपको कौन से टॉपिक पूछे जाएंगे कौन से सेक्शन में। जैसे कि इंग्लिश में आपको कौन से टॉपिक पे ज्यादा फोकस करना है, क्वांट में कौन से टॉपिक पर फोकस करना है, रीजनिंग में और ऐसे राइटिंग में। ओके, सबसे पहले बात करते हैं गाइस major topics for round one, जो आपके मेजर टॉपिक्स होने वाले हैं जिनसे नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा होते हैं। क्वांट्स में गाइस एक नंबर मैंने यहाँ पे एक टॉपिक मिस किया है जो है आपका, अ, नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम से भी काफी सारे क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जा सकते हैं। परसेंटेज से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, time speed and distance, time and work से क्वेश्चन, एलसीएम एचसीएफ से आपके क्वेश्चन होंगे, and profit and loss, mixture alligation, ratio and series. Okay, so basically जो आपका फ्रैक्शनल होता है, सीरीज होती है, प्रॉफिट एंड लॉस है, टाइम एंड वर्क है, जो सबसे ज्यादा जिनकी वेटेज ज्यादा होता है गाइस, जिससे आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा हो सकते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इन सारे टॉपिक्स को आपको अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना है। वैसे ऐसा नहीं है कि आपको सारे टॉपिक्स और भी टॉपिक प्रिपेयर नहीं करना है, बट मोस्टली जिन टॉपिक्स यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं ज्यादा, वो टॉपिक्स आपको ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना है। ओके, सो पॉइंट्स को आप नोट कर सकते हैं। उसके बाद रीजनिंग में कौन कौन से टॉपिक्स होते हैं, एक तो आपका ब्लड रिलेशन होता है, एक आपका कोडिंग डिकोडिंग होता है, एक आपका सिलोगिज्म होता है, सिटिंग अरेंजमेंट होता है, पजल्स होते हैं, डायरेक्शन है, क्लॉक्स है, नॉन वर्बल रीजनिंग है। ओके, सो ये सारे टॉपिक्स हैं जिनसे ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे रीजनिंग वाले सेक्शन में। उसके बाद वर्बल में तो आपका रीडिंग ऑपरेशन होता है, सिनोनिम्स होते हैं, एंटोनिम्स होते हैं, ग्रामर जो बेसिकली इंग्लिश ग्रामर होता है उसी के लेवल के आपके क्वेश्चन होते हैं, सेंटेंस करेक्शन होता है, फिल इन the blanks में आपके सारे ग्रामेटिकल एरर्स वगैरह आपको देखना पड़ेंगे। सो वही सारा पूरा ग्रामर होता है। वर्बल एबिलिटी तो आपका इंग्लिश ग्रामर के सारे क्वेश्चंस वहां पे पूछे जाएंगे। Okay, so quants reasoning verbal के आपको क्वेश्चंस लाइक यहाँ पे टॉपिक्स आपको क्लियर हुए, कौन से टॉपिक से आपके ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं। अब हम मूव करते हैं इस राउंड टू पे जो कि आपका बिजनेस डिस्कशन होने वाला है। सो इसके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले जो मैंने यहाँ पे पॉइंट लिखा है रेज्यूमे बेस्ड, इस पे आपको फोकस करना है। इस पे मैं बता दूं क्यों फोकस करना है, हंड्रेड परसेंट आपको यहाँ पे फोकस करना है। गाइस आपने जो भी रेज्यूमे में चीजें मेंशन कर रखी होंगी उसी से आपके क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। तो आप एक बार रेज्यूमे चेक कर लेना। अगर आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो डेफिनेटली आप अपने रेज्यूमे को चेक कर सकते हैं कि आपने क्या-क्या चीजें वहां पर मेंशन की है। जो भी technical skills, non technical skills, जो भी स्किल्स, जो भी प्रोजेक्ट, जो भी एक्सपीरियंस, कुछ भी आपने मेंशन किया होगा, एक एक करके वहीं से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। गाइस मैं आपको बता दूं, कुछ भी गलत आपको अपने रेज्यूमे में मेंशन नहीं करना है, क्योंकि कभी क्या होता है आपको वो चीज आती नहीं है, लाइक आप रेज्यूमे के लिए शॉर्ट लिस्टिंग के लिए वो चीज मेंशन कर सक, कर देते हैं हाई लेवल वाली चीज, बट वो आपको एग्जैक्टली नहीं पता होती है, तो वहां पे थोड़ा सा गड़बड़ हो जाती है इंटरव्यू में, राइट। सो वो नहीं करना है आपको। जो भी आपने रेज्यूमे में लिखा है, आप मिनिमम से मिनिमम चीजें जो भी आपको परफेक्टली आती हैं वही आपको मेंशन करना है अपने रेज्यूमे में, उसी के रिगार्डिंग आप प्रिपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पे ही पूरा इंटरव्यू इसी के बेसिस पे होने वाला है। अब बात करते हैं, सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन से आपके स्टार्टिंग होने वाली है। तो इंट्रोडक्शन आपको बहुत ही शार्प देना है, बहुत अच्छे से इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। काफी से सा, सारे सैंपल्स आपको मिल जाएंगे गूगल पे भी, जो आप शॉर्ट में यहाँ पे इसके लिए प्रैक्टिस कर सकते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि इंट्रोडक्शन में आपको क्या-क्या इंक्लूड करना है। सबसे पहले आप अपनी एजुकेशन को इंक्लूड कर सकते हैं, अपने नेम को इंक्लूड कर सकते हैं, एड्रेस को, आप कहाँ से हैं, आपकी सिटी क्या है, आपको ज्यादा फैमिली बैकग्राउंड पे नहीं जाना है, अपना बैकग्राउंड वेरिफिकेशन कुछ भी नहीं देना है, ओनली आपका नेम, एड्रेस, यानी कि अपनी आपकी सिटी जो भी है, उसके बाद आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, highest qualification, if you have internship experience, if you have any other experience you can mention. उसके बाद थोड़ी सी आप अपनी टेक्निकल एबिलिटीज को हाईलाइट कर सकते हैं, बस। इसके अलावा आपको कुछ भी चीजें ऐड नहीं करना है, आपको अपनी फैमिली के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं देना है, और भी स्ट्रेंथ वीकनेस वगैरह कुछ भी इंट्रोडक्शन में नहीं बताना है, राइट। सो जो भी बहुत ही स्पेसिफिक इंट्रोडक्शन देना है, क्योंकि आपका जो इंप्रेशन पड़ता है वो इंट्रोडक्शन से ही सबसे अच्छा पड़ता है। उसके बाद अगर आपके पास इंटर्नशिप है तो आपके लिए काफी एडवांटेज है, आप इसके बारे में भी बता सकते हैं, क्योंकि इससे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। उसके बाद एक और important topic, that is projects. Okay, so projects guys आपके बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। अगर आपने कोई भी प्रोजेक्ट बनाया किसी भी टेक्नोलॉजी पे, चाहे वो डेवलपमेंट में हो, चाहे वो डेटा साइंस में हो, डेटा एनालिस्ट में हो, किसी भी में टेक्नोलॉजी में आपने प्रोजेक्ट बनाया है, उसके रिगार्डिंग आपसे क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। तो अपने प्रोजेक्ट के बारे में अच्छे से प्रिपेयर कर लेना कि आपके प्रोजेक्ट की एल्गोरिथम क्या है, आपका प्रोजेक्ट किस तरीके से वर्क हो रहा है एंड आपने कौन कौन सी टेक्नोलॉजीज आपके प्रोजेक्ट में यूज की हैं। ओके, सो प्रोजेक्ट के बारे में अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। उसके बाद टेक्निकल। सो गाइस मैं बता दूं कि जो आपके बीएससी और बीसीए वाले जो इंटरव्यू होते हैं, जो जैसे Wipro Wilp हो गया, अदर जो प्रोग्राम्स होते हैं बीएससी और बीएससी वाले, तो जनरली इतने ज़्यादा टेक्निकल नहीं पूछते, बट अगर आपको थोड़ा सा टेक्निकल आता है तो एक दो प्रोग्राम्स यानी कि शॉर्ट प्रोग्राम, बहुत ही short, like C plus plus में किस तरीके से प्रोग्राम लिखते हैं उसका फॉर्मेट, जावा में किस तरीके से प्रोग्राम्स लिखते हैं उसका फॉर्मेट, इस तरीके से कुछ आपसे यहाँ पे कोड करवा सकते हैं। अदरवाइज नॉर्मल डिस्कशन होने वाला है। थोड़ा सा आपको एसक्यूएल से क्वेश्चन पूछेंगे, लाइक प्राइमरी की, फॉरेन की relations and relational database and SQL की एक दो queries like how to retrieve data, how to insert the data, एक आपके जो एक दो स्टेटमेंट्स वो पूछ सकते हैं एसक्यूएल से। उसके बाद ओप्स कॉन्सेप्ट, ओप्स कॉन्सेप्ट बहुत ही इजी लेवल के क्वेश्चन आपसे पूछे जाने हैं। कोई भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आप बता सकते हैं उनको, सी प्लस प्लस हो या फिर जावा हो, कोई भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से आपके यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ओके, जिससे आपको ओप्स एंड डेटाबेस अच्छे से क्लियर, क्लियर कर लेना। जिस तरीके से मैंने लास्ट टाइम के कुछ इंटरव्यू एक्सपीरियंस देखे, मुझे तो अभी तक सी एन ओ एस एंड आपके जो अदर सी एस फंडामेंटल लाइक यहाँ पे सब्जेक्ट्स हैं उनसे क्वेश्चन नहीं पूछे गए हैं। लगभग यहाँ पे आपका 20 मिनट में, 20 टू 30 मिनट में इंटरव्यू खत्म हो जाता है। 30 मिनट में क्या क्या पूछा गया, एक नॉर्मल डिस्कशन होने वाला है। उसके बाद मोस्टली जो क्वेश्चंस होते हैं टेक्निकल डिस्कशन के बाद आपके सिचुएशनल बेस्ड होते हैं, सिचुएशन बेस्ड कि आप मैनेजर के साथ कैसे काम करेंगे, टीम में आप कैसे काम करेंगे, आप टीम को कैसे मैनेज करेंगे, अगर आपको इस तरीके से सिचुएशन दी जा सकती है तो आप क्लाइंट के, क्लाइंट को कैसे सपोर्ट करेंगे एंड आपको कुछ बग अगर आप किसी एप्लीकेशन में है तो उसको कैसे रिजॉल्व करेंगे। तो इस तरीके से पूरे सिचुएशनल बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा रहते हैं, उनका ज्यादा वेटेज रहता है। सपोज मैं मानूं कि 70% आपके यहाँ पे सिचुएशनल बेस्ड रहने वाले हैं, 30% आपका पूरा टेक्निकल होने वाला है। ओके, सो बिजनेस डिस्कशन इस तरीके से होने वाला है। उसके बाद आपका एक फॉर्मल होगा जो एचआर राउंड होगा, उसमें भी टोटल बिहेवियर होने वाला है, जिसमें आपका नॉर्मल डिस्कशन होगा, आपका लाइक बैकग्राउंड लाइक आपका पूरा इंट्रोडक्शन टाइप का होने वाला है, लाइक आपका एक प्रॉपर डिस्कशन कि आपके फर्दर राउंड्स किस तरीके से हुए, आप क्या किस चीज में इंटरेस्ट करते हैं, आप क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं विप्रो को, वो सारा आपका फॉर्मल डिस्कशन होने वाला है एचआर राउंड में। ओके, सो जो राउंड 2 है, राउंड 3 है, उसके बारे में भी आपको क्लियर आइडिया मिल चुका होगा। एंड ऑनलाइन असेसमेंट के बारे में तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जो पैटर्न मैंने आपको बताया है उस पैटर्न को आप एग्जैक्टली फॉलो कर सकते हैं, जिससे आपको काफी बेनिफिट होने वाला है। ओके, सो इस वीडियो में हमने बहुत ही शॉर्ट रोड मैप के बारे में डिस्कस किया है। I think अगर आप इस रोड मैप को फॉलो करते हैं तो आपका यहाँ पे डेफिनेटली सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि काफी बेसिक लेवल के रोड मैप के बारे में हमने डिस्कस किया है, जो एग्जैक्टली प्रोसेस विप्रो करती है उसी की बेसिस पे मैंने यहाँ पे आपके साथ डिस्कस किया है। Okay, so you can follow this road map. I hope you like this video. Thank you guys, thanks for watching.